हेलो, मेरा नाम है अभिनीत समवादिय, मैं एक एड्यूकेटर हूँ, प्रोफेसर हूँ और एक प्रोफेशनल मेमरी साइन्स एक्सपर्ट हूँ मुझे छे साल से उपर का एक्सपिरियेंस है जिसमें मैंने बहुत सारे लेवल्स के स्टुडेंट्स को पढ़ाया हुआ है मैं जबलपूर मध्यप्रदेश में 482003 सिटी कोड पर लोकेटेड हूँ, ब्रेन साइन्स मेमोरी क्लासेज के नाम से मेरी क्लासेज रन होती है जबलपूर में जिसमें मैं ऑनलाइन और ओफलाइन दौनों सेशन्स में बच्चों को ब्रेन साइन्स के कोर्स के बारे मैं साइन्स मेमरी और एजूगेशन के नाम से जिसमें मेरा एम जो है उन बच्चों के लिए है जो की स्कूल के स्टुडेंट्स हैं या फिर कॉंपिटिटिव एग्जाम के एस्पिरेंट्स हैं जिसमें मैं फोकस करना चाह रहा हूँ उस पार्ट को जिसके बारे मैं हमेशा से प्रॉब्लम में रहते हैं बच्चे तो मैं अगर आपको बताओं इस चैनल के हल्प से इन जो वीडियो को मैं अब अपलोट करा करूँगा अपने यूटूब चैनल में उनकी हल्प से मैं उन बच्चों तक पहुचना चाह रहा हूँ जिनको याद करने में परिशानी होती चाहे वो सिक्स्ति से लेके ट्वल्स तक के बच्चे हो या कॉंपिटिटिव एक्जाम के एस्पिरेंट्स हों मैमोरी की जिनको भी प्रॉब्लम है वो जरूर मेरे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें मेरे साथ जुड़ें उनको मैं ये कोर्स सिखा कर उनकी इस आपको बता हूं जो हमारा brain science course है वो पारम पर एक जो टेक्नीक से स्टेडिंग की उससे different है किस तरीके से different है वो मैं आपको बताता हूं जो पारम पर एक education system है वो चार dimensions पर बेस्ट है लेकिन उनमें से सिर्फ तीन dimensions के बारे में हमारी students को पढ़ाया जाता है चाहे वो स्कू जो होते है reading, writing, understanding, logic and recollection जिसमें से reading, writing, understanding या logic वाला पार्ट हमेशा से हमारे school में, colleges में, universities में पढ़ाया जा रहा है but recollection वाला जो पार्ट है, मतलब चीजों किस तरीके से याद करें और exam में उनको किस perfect तरीके से वापस से recognize करें, recollect करें कि हमारे exams में हमारे जो number आते हैं, उनको हम master कर सकें, उनको हम बहुत अच्छे से score कर सकें तो reading सब समझते हैं, हमको लिखते बनता है, writing हमको पढ़ते बनता है, यह सब हमको school में सिखाया ही जाता है, basics level पर और जो तीसरा वाला पार्ट होता है, understanding और logic जो हमारा धिरे धिरे fourth class के बाद develop होने लगता है, हम चीजों को logically analyze कर पाते हैं, logically चीजों को समझ पाते हैं, और हमको implement कर पाते हैं, इस वज़े से mathematics या इस तरीके के subjects होते हैं, जिन में logical reasoning required होती है, वो हम आसानी सिकर पाते हैं, बट जो fourth part है, उसके बारे में किसी भी student को, किसी भी college में, school में, universities में नहीं पढ़ाया जाता है, वो है recollection वाला पार्ट, और recollection वाला पार्ट ही है, जो हमार के लिए खतम करके, उनको कुछ scientific तरीके सिखाना चाते हैं, brain science course के माध्यम से, जिसकी health से, वो इतने effective तरीके से चीज़ों को याद कर पाएंगे कि वो भूल नहीं भूल जाएंगे, तो brain science करता क्या है, as compared to the conventional education system, हम conventional education system में, जो भी चीज़े हैं, उनको images में convert कर रहे हैं, अ education system में, तीन चीज़े होती हैं, numbers, words और images, हमारा पूरा education system किसी भी level पर, चाह स्कूल लेवल हो, college लेवल हो, या university लेवल हो, और भी higher studies के लेवल पर हो, वो number, words और picture से मिलके बना हुआ है, तो problem आती है कि, जो numbers और words होते हैं, उनको हम memorize नहीं कर पाते हैं, effective तरीके से, जो हमा या बोल बोल के याद करना, बार बार उसको repeat करके याद करना, इन तरीकों से हम उसे याद करने की कोसिश तो करते हैं, और वो याद भी हो जाता है, पर प्रॉब्लम है कि वो लंबे समय तक याद नहीं रह पाता, in fact कई बार तो ऐसा होता है कि हमने exam के एक दिन पहले तक प brain science यही कर रहा है, जो आपके conventional याद करने के तरीके थे, बोल बोल के या निक लिक के याद करने के, उसको हम क्या कर रहे है, images में convert कर रहे है, मतलब सीधे सीधे बात करूं, तो numbers और words को brain science course में हमने क्या किया है, कुछ scientific methods हमने develop करी, ऐसी 14 scientific methods हैं, जिनमें हम numbers और words को images में convert कर दे रहे हैं, इससे होता क्या है, images को याद करना हमारे brain के लिए बहुत आसान होता है, एक research में यह पाया गया है, कि आपकी जो visualization या imagination वाली memory होती है, that is 20 times stronger than the conventional memory which utilizes your ears or eyes to remember things, जो सुनने वाली और देखने वाली memory होती है, उससे जादा effective memory होती, imagination वाली memory है, about 20 times stronger होती है, तो इसका मतलब यह है कि अगर हम numbers और words को किसी भी तरीके से images में convert कर पाएं, ठीक है, तो उन images को अगर हम याद करना ही कोशिच करेंगे, हमारा दिमाग जल्दी recall कर पाएगा, as compared to conventional तरीके, इसका में एक सबसे simple अगर एक्ज कभी हमें याद नहीं कराना पड़ता, न हम याद करते हैं, वो automatically हमें याद रहती है, उसका reason है, उसमें जो भी details है, story बताई जाती है, वो images के form में रहती है, और images को हमारा दिमाग बहुत जल्दी capture करता है, तो brain science course में हम यही कोशिच कर रहे हैं, जो हमारे conventional तरीके हैं, या आप recall करेंगे, तो आपको आसानी से वो चीज recall हो जाएगी, ठीक है, तो इतने, जिसको कहते है, scientific तरीका है, और इतना high dimensional तरीका है, जिससे आप चीजों को याद कर सकते हो, तो अब ऐसे कितने methods हैं, इसमें 14 scientific methods हैं, और इन 14 scientific methods को मैं अपने various demonstrational videos से, अपने अब इस channel पर, brain science channel पर upload करता रहूँगा, आपको पसंद आते हैं, तो आप उनको समझने की कोशिश करिए, मैं साथ में अपना whatsapp number channel पर upload करूँगा, इसके साथ साथ अपना facebook page, मेरा google page, और मेरी website भी मैं upload करूँगा, जिसके थूँआप मुझसे जुड़ सकते हैं, और इन वीडियो को जो की इंडिया के हमारे देश के best memory trainer है, और taxway group की help से वो इस brain science के course को इस देश ही नहीं, दुनिया के बहुत सारे बच्चों तक इस course को पहुँचा रहे हैं, मैं professional memory expert के साथ साथ एक taxway का franchise distribution officer भी हूँ, तो ऐसे लोग जो मुझसे जुड़ना चाते हैं, और इस franchise को लेना च जाते हैं, वो भी मुझसे contact कर सकते हैं, और last में मैं यही कहूँगा कि बहुत ही scientific और बहुत ही innovative तरीका है, चीजों को learn करने का, जो अभी बहुत सारे schools in daily में है, महा पे भी उनके curriculum का, उनके syllabus का part बन चुका है, और इतना effective और इतना powerful है, वो इसलिए क्योंकि हम जो scientific methods इसमे बताते हैं, वो उससे बच्चे इतने जल्दी connect होते हैं कि चीजों को वो मतलब बहुत ही कम समय में और लंबे समय तक याद रख सकते हैं, वो भी बिना भूले, तो आइए हम और आप मिलके अब एक campaign शुरू करेंगे, जिसमें मैं उन methods का demonstration आपको दूँगा, आप कोशिश करें, आप कोशिश करें उन चीजों को समझने की और जैसे जैसे आप इन methods को practice करेंगे, आप देखेंगे कि आपका brain भी एक super computer बन जाएगा, तो अगर आपको ये वीडियो मसंद आया है, आप इसे please like करें, subscribe करें, मेरे YouTube के bell icon को click करें, मुझसे जुड़ें, और हर Sunday मैं एक इसे आप देखकर मुझसे जुड़ सकते हैं, उसमें आपको कुछ query हो, कैसे हो method आपके academics को improve कर सकती है, चाहे आप एक 6-3 से लेके 12 तक के बीच की student हो, या कोई competitive exam, aspirant हो, उसको आप किस तरीके से apply कर सकते हैं, वो आप मुझसे सीख सकते हैं, online, offline, जैसे भी आप चाहें, औ Samadhyya, signing off, keep studying, be safe and be productive, thank you so much.